हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 जून 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे न्यू IT rules को लेकर और गवर्नमेंट और सोशल मीडिया साइट्स के बीच में जो इश्यूज है। इसी कॉन्टेक्स्ट में गवर्नमेंट ने ट्विटर को एक नोटिस भेजा है कि आपको लास्ट नोटिस भेजा जा रहा है और इस नोटिस में बताया गया है कि आपको IT rules को अडॉप्ट करना पड़ेगा। अगर आप IT rules को अडॉप्ट नहीं करते हैं या जो अभी रिसेंटली 26 मई को इम्प्लीमेंटेशन हुए new IT rule social media को लेकर, उन उन्हीं कॉन्टेक्स्ट में ये बात की गई कि अगर आप इन रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं या अडॉप्ट नहीं करते हैं तब आप एग्जाम्पशन जो होता है लाइबिलिटीज़ के कॉन्टेक्स्ट में वो खो देंगे। और इसी कॉन्टेक्स्ट में ये बोला गया कि एक जेस्चर ऑफ गुडविल की तरह ये भेजा गया, आपको एक नोटिस भेजा गया कि आपको लास्ट ऑप्शन दिया जाता है, लास्ट जो है वो कहीं ना कहीं नोटिस दिया जाता है कि आप इन रूल्स को अडॉप्ट करिए। अगर आप इनको अडॉप्ट नहीं करते हैं तब आपको जो IT act 2000 के अंदर 79 सेक्शन के अंदर जो छूट या रिलैक्सेशन मिलता है, एग्जेम्पशन मिलता है, वो आप एग्जेम्पशन जो है खो देंगे। इसी कॉन्टेक्स्ट में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई और इसमें ministry of electronic and IT के द्वारा ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। और इसमें बताया गया कि इस रूल्स के अंदर जो IT act अभी अभी IT rules बनाए गए हैं, IT act नहीं सॉरी IT rules बनाए गए हैं, उसी कॉन्टेक्स्ट में आपको इमीडिएट बेसिस पर जो ऑफिसर्स को अपॉइंट करना है, जिनमें यहाँ पर बात बात की गई है चीफ कंपाइलेशन कंप्लाइंस ऑफिसर है, रेजिडेंट ग्रीवेंस ऑफिसर है या नोडल कॉन्टैक्ट पर्सन है, इनको नॉमिनेट करना पड़ेगा। अगर आप इनको नॉमिनेट नहीं करते या इन रूल्स को फॉलो नहीं करते तो आपको जो छूट, जो रियायत, जो रिलैक्सेशन दी जाती है IT act के अंदर, वो आपको नहीं मिल पाएगी। इसके अलावा एक कंट्रोवर्सी भी हुई। कंट्रोवर्सी क्या हुई ब्लू बेज को लेकर, या आपने देखा होगा वेरिफिकेशन का टिक मार्क होता है और इसमें वॉइस प्रेसिडेंट जो हमारे एम वेंकैया नायडू, उनके पर, उनके अकाउंट पर जो पर्सनल अकाउंट है उनसे कहीं ना कहीं ब्लू टिक का जो वेरिफिकेशन है वो हट गया था। ट्विटर ने इसके ऊपर ये बोला है कि अगर कोई अकाउंट छः महीने तक इनएक्टिव है, यानी उस पर कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, कोई ट्वीट नहीं हो रही है, तो उस कंडीशन में जो ब्लू बैज है, ब्लू बैज टिक जो है वेरिफिकेशन का, वो खो देता है। ब्लू बैज का बेसिकली मतलब क्या होता है, ऑथेंटिसिटी को लेकर होता है, यानी अगर किसी अकाउंट पर ब्लू बैज है तो वो पब्लिकली एक ऑथेंटिक अकाउंट है। ऐसे बहुत सारे कॉपी या क्लोन अकाउंट बनते हैं, लेकिन ओरिजिनल जो होगा वो ब्लू टिक उस पर होगा, क्योंकि वो आईडी के थ्रू वेरिफिकेशन होता है। इसके बाद जी सेवन नेशन जो है वो एग्री करे हैं किस चीज़ को लेकर, मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स को लेकर। जी सेवन का मतलब है सेवन नेशन का एक ग्रुप जिसमें सेवन डेवलप्ड नेशन जो है इंक्लूड होते हैं, जिसमें दो होंगे American countries like northern American countries जिसमें कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है। इसके बाद यूरोप की होगी चार कंट्री जिसमें इटली, इटली, जर्मनी, फ्रांस और यूके, और लास्ट जो होगी एशियन कंट्री होगी जापान। यानी टोटल सेवन कंट्रीज इस बात को लेकर एग्री किए कि उन्होंने उनके कॉन्टेक्स्ट में या एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स जो बनाया जाए, ये क्यों बनाया जाए इसके बारे में भी बात करेंगे और भारत के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। मिनिमम कॉर्पोरेशन टैक्स का मतलब क्या है कि अगर पूरी दुनिया के अंदर एक जैसा टैक्स होगा, कॉमन टैक्स होगा कॉरपोरेशन को लेकर, तो उसमें क्या होगा कि जो कंपनियां बेज इरोजन करती है, या आप देखेंगे कई कंपनियां क्या करती हैं, जैसे किसी कंट्री में सस्ता एक तरीके से टैक्स है या टैक्स रेट कम है कॉर्पोरेट टैक्स, वहाँ पर वो अपने ऑफिस को शिफ्ट कर लेती है और अपने प्रॉफिट को भी शिफ्ट कर लेती है। एक तरीके से इसको बोलते हैं टैक्स इवेजन करना, कर से बचना, यानी टैक्स ना दे पाना या इस तरह की चीज़ें करने की कोशिश करना। तो जी सेवन कंट्रीज जो है, जो लूप होल्स है इस मिनिमम जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ के, उन उनको काउंटर करने के लिए, या यहाँ पर आप देखेंगे प्रॉफिट एंड टैक्स रेवेन्यूज़ के थ्रू जो शिफ्ट करने की कोशिश करते हैं उनके अगेंस्ट, या इस तरह की एक्टिविटीज़ ना हो। और O E C D and organisation of economic cooperation and development जो एक ग्रुप है, वो भी कहीं ना कहीं लगभग 140 कंट्री से बातचीत कर रहा है कि इस तरह के बेस इरोजन नहीं होना चाहिए। यानी ये कंपनियां कोशिश करती कि वहाँ से अपना प्रॉफिट कमाएं जहाँ पर टैक्स कम है, या अपने आप को वहाँ शिफ्ट कर लेती है, उस तरह की चीज़ें जो है नहीं होनी चाहिए। इनके अलावा वेरियस स्टडी ये कंडक्ट करती है कि दुनिया भर के देश जो है लगभग 427 बिलियन जो है वो इसकी वजह से लॉस करते हैं। और भारत को भी अगर यूके की स्टडी के बारे में बात करें तो भारत लगभग 10.3 बिलियन डॉलर जो है इस ग्लोबल टैक्स अब्यूज से या इस तरह के बेस इरोजन से कहीं ना कहीं लॉस्ट करता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में जी सेवन ग्रुप ने ये डिसीजन लिया है कि एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स होगा और जिसमें 15% की रेट जो है वो डिसाइड की गई है। और इसके अलावा ओ ई सी डी जो है वो लगभग 140 कंट्रीज से भी बातचीत कर रहा है कि इसी कॉन्टेक्स्ट में पूरी दुनिया में एक ग्लोबल मिनिमम टैक्स हो। किसके कॉन्टेक्स्ट में आ, ये होगा, किस आ, जो मिनिमम कॉरपोरेशन टैक्स के मामले में। कॉरपोरेशन टैक्स भारत के अंदर भी एक मेजर रोल प्ले करता है। भारत के अंदर भी कॉरपोरेशन टैक्स की जो रेट है वो अभी ज़्यादा है, उसको कम करना, क्योंकि 15% कम करने के लिए हमें भी और ज़्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे। अगर कॉमन एक हो जाता है तो बेज इरोजन नहीं होगा और इस तरह की जो कंपनियां कोशिश करती है कि बच जाए उनको टैक्स शिफ्ट कर लेते हैं, उस तरह की चीज़ें नहीं होंगी। इसके बाद यहाँ पर एक दिल्ली हॉस्पिटल में एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें जो नर्सिंग स्टाफ है उनको मलयालम, क्योंकि हमने देखा है कि भारत के अंदर सबसे ज़्यादा जो नर्सेज हैं वो केरला से होती हैं और वो भारत के अलग-अलग शहरों में अलग-अलग सिटीज़ के अंदर जो है वो काम करती हैं या हॉस्पिटल्स के अंदर काम करती हैं या फॉरेन के अंदर भी काम करती है। दिल्ली में एक नोटिस भेजा गया दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा कि उनको बैन किया जाएगा कि वो मलयालम जो उनकी लोकल लैंग्वेज है वो यूज़ न करें और इसके बजाय केवल इंग्लिश और हिंदी जो है वो यूज़ करें, और अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो सीरियस एक्शन उनके अगेंस्ट लिया जा सकता है। अब इसके बारे में जो नर्सेज है उन्होंने बोला कि हॉस्पिटल्स के अंदर लगभग थर्टी थ्री हंड्रेड से लेकर थ्री फिफ्टी मलयाली नर्सिंग जो स्टाफ काम करता है, ये केवल एक हॉस्पिटल की बात है, पूरी दिल्ली की बात नहीं है। तो इन्होंने कहा कि जब हम पेशेंट से बात करते हैं तो Hindi और इंग्लिश दोनों में से ही, दोनों में से कोई लैंग्वेज में बात करते हैं, लेकिन जब हम आपस में बात करते हैं तब हम जो है वो मलयालम में बात करते हैं। ये पॉसिबल ही नहीं है कि अगर हम Hindi में बात करें तो उनको समझ में कैसे आएगा, या Hindi इंग्लिश में बात करेंगे या बात ना करते तो समझ में कैसे आता। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में बताया गया कि लैंग्वेज को लेकर एक इशू है और आप लोगों के लिए सवाल भी है। पहला सवाल ये है कि भारत के अंदर जो 22 भाषाएं हैं वो किस शेड्यूल के अंदर आती है, और सेकंड क्वेश्चन ये है कि जो लैंग्वेज क्लासिकल लैंग्वेज की कैटेगरी के अंदर आती है वो कौन-कौन सी लैंग्वेज है। क्लासिकल लैंग्वेज में आप किन-किन लैंग्वेजेस को, भाषाओं को काउंट करेंगे वो आप नीचे कमेंट करना। इसके बाद यहाँ पर भी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, जीएसटी को लेकर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। मैं दो तीन स्कीम जो है वो मानता हूँ कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है 2021 के एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से। पहली जीएसटी, दूसरी मनरेगा और थर्ड जो है वो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट। तीनों के बारे में सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर रिपीट कर रहा हूँ, जीएसटी, मनरेगा और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट। जीएसटी के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि जो मई मंथ का रेवेन्यू है वो उसमें घटा है एज़ कंपेयर टू अप्रैल 2021। इसमें 1.02 लाख करोड़ का एक कलेक्शन हुआ है। इसके अंदर एक वर्ड यूज़ किया क्योंकि जीएसटी को लेकर अभी 28 मई को जीएसटी काउंसिल की मीटिंग भी हुई थी और जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में कई सारे डिसीजन भी हुए, कई सारे डिसीजन नहीं भी हुए, राइट। तो उन सब के बीच में क्योंकि लॉकडाउन की वजह से आने वाले टाइम, क्योंकि जून का जो कलेक्शन होगा उसमें और ज़्यादा डिप देखने को मिल सकता है। और इसके पीछे रिजल्ट के बारे में बताया गया कि जो स्लो डाउन है या ई वे बिल का जनरेशन, जो ई वे का मतलब क्या होता है कि जो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू इलेक्ट्रॉनिक बिल जो जनरेट किए जाते हैं वो एक मेजर की तरह यूज़ किया जाता है इसको एनालिसिस करने में। तो यहाँ पर शॉर्टफॉल हुआ है, कमी हुई है as compare to previous month, यानी अप्रैल में जब 1.41 लाख जो है वो कलेक्शन हुआ था, लेकिन मई में ये 1.02 लाख है। हो सकता है जून में और भी कम हो जाए और आने वाले टाइम में रिवाइवल को लेकर जो बातचीत हो रही है या रिवाइवल क्या इकोनॉमिकल रिवाइवल के बारे में हम आ, कोशिश कर रहे हैं, तो लॉकडाउन हटेगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी जो इंक्रीज होगी उसके बेसिस पर ही इम्प्रूवमेंट के चांसेज हैं। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए एक और क्वेश्चन है कि जीएसटी जो है वो किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू पास किया गया था। देखिए दो चीज़ें हैं, एक होता है अमेंडमेंट बिल और एक होता है अमेंडमेंट एक्ट। आपको एक्ट बताना है, एग्जैक्ट अमेंडमेंट कौन सा है। बिल एक प्रपोजल होता है, एक्ट का मतलब होता है वो अप्रूव हो चुका है, प्रेसिडेंट साहब ने उसको भी साइन कर दिए। इसके बाद पेज नंबर छः पे एक इन्फॉर्मेशन है, तो इसमें बताया गया कि मिडिल क्लास को लेकर जो है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन ने वो उसमें बैडली हिट हुआ है, तो उनको मॉरेटोरियम या उनको कुछ रियायत दी जाए।
रियायत किस चीज़ में, जैसे कि अभी किसी को लोन पे करना है उसमें कुछ टाइम दिया जाए, उनको और ज़्यादा इंक्रीज़ किया जाए, तो इसके बारे में एक पिटीशन फाइल करेगी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट में बताया गया कि पेंडेमिक ने मिडिल क्लास फैमिलीज़ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया है, जिसमें बहुत सारे लोगों ने होम लोन्स ले रखे हैं, बहुत सारे लोन्स ले रखे हैं, उनकी एक टाइम जो उनको पे करना था उसको एक्सटेंड किया जाए या उनको कुछ रियायत दी जाए या अभी जो उनको पे करने के लिए फोर्स ना किया जाए। ये इसको लेकर कई सारे इन्होंने बात बताई कि मिडिल क्लास जो कम्युनिटी है उन्होंने अपनी जॉब खोई है या उनकी जॉब सिक्योर नहीं है या सैलरी कट्स हुआ, बहुत सारी चीज़ें ये फेस की है। इनके अलावा एक स्टडी भी है पीयू रिसर्च सेंटर की, इसमें बताया गया कि अबाउट थर्टी टू मिलियन लोग जो है वो पावर्टी के अंदर इस पेंडेमिक के अंदर पिछले साल सॉरी लास्ट ईयर जो है थर्टी टू मिलियन पीपल जो है वो किसके अंदर पावर्टी के अंदर और ज़्यादा इंक्रीज हुए या उनका नंबर इंक्रीज हुआ। मैं एक बात ज़रूर बताऊंगा कि जो डेटा यहाँ पर यूज़ किया जाता है इसमें कोशिश करिए जब भी आप मेंस एग्जामिनेशन लिखें तब आप ऑथेंटिक डेटा लिखिए, प्राइवेट डेटा जो है किसी भी पब्लिकेशन का वो अवॉइड करिए लिखने से। क्यों? क्योंकि देखो प्राइवेट जो डेटा होता है उसमें करेक्शन या एक तरीके से एरर की पॉसिबिलिटी होती है और ऑथेंटिसिटी को लेकर एक क्वेश्चन मार्क लगता है। दूसरा, अगर आप गवर्नमेंट डेटा का यूज़ करेंगे या आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे वर्ल्ड bank है, आईएमएफ है, इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन का जो है आप डेटा यूज़ करिए, उसमें ऑथेंटिसिटी की चांसेस ज़्यादा होते हैं, राइट। इनके अलावा यहाँ पर बात किया गया कि जो लोन ले रखा है उसको क्लासीफाइड नहीं किया जाए नॉन परफॉर्मिंग एसेट के रूप में, एनपीए के रूप में या non payment of monthly instalment के रूप में। इन सब चीज़ों को लेकर एक पिटिशन फाइल करेगी और इसमें कई सारी चीज़ें बताएगी, कंसर्न बताएगी कि क्या उनके इश्यूज़ है। और इनके अलावा एमएसएमई सेक्टर जो है, micro small and medium enterprises sector, इस पर भी पेंडेमिक का असर हुआ और सेकेंड कोविड में इस पर एक नेगेटिव असर हुआ और आने वाले टाइम में हो सकता है कि थर्ड वेव भी आए। इसी कॉन्टेक्स्ट में बताया गया कि हमें मॉरेटोरियम या एक छूट दी जाए, एक रियायत दी जाए कि अभी इमीडिएट बेसिस पर हमें फोर्स ना किया जाए लोन को पे करने को लेकर। इसके बाद पेज नंबर सेवन पे अगर आप देखेंगे तो दो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। पहला यहाँ पर आप देखेंगे, ये इन्फॉर्मेशन इतनी इंपॉर्टेंट भी नहीं है लेकिन आप इसको देख सकते हैं स्टोरी टाइप में। तो ये है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, उन्होंने बोला है कि भारत अगर सिविलाइज तरीके से और ओपन रिलेशनशिप पे बात करता है तो वो हमेशा रेडी है, राइट, कि हम कश्मीर इश्यूज़ पर बातचीत करना चाहते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये भारत को सलाह दे रहे हैं कि आपको ये करना पड़ेगा कि आपने जो 370 हटाया है और जम्मू एंड कश्मीर को एक तरीके से दो पार्ट में बाइफर्केट किया है, 370 में स्पेशल स्टेटस था उसको हटाया है, उसको फिर से आप जो है वो बहाल करिए या आप उसको इंस्टॉल करिए, उसके बाद हम लोग आपसे बातचीत करेंगे।
अब ये इस तरह की जो स्टेटमेंट है ये अपने आप में यूनिक है और ये कितनी यूनिक स्टेटमेंट इसके बारे में आपको कुछ चीज़ें दिखाऊंगा अभी। तो इन्होंने बोला कि भारत ने जो 2019 में एक स्टेप उठाया वो इलीगल है international laws and United Nation resolution के अगेंस्ट, इस तरह की इन्होंने बात बोली, डैश डैश डैश। अब बात करते हैं कि हमारी तरफ से गवर्नमेंट की तरफ से क्या रिस्पॉन्स इसके मामले में है। तो गवर्नमेंट की तरफ से आप यहाँ से पढ़ेंगे इसको, India's external affair ministry did not immediately respond to, उनकी जो रिक्वेस्ट उनको भारत ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। इसके अलावा लास्ट में आप देखेंगे कि, अ, भारत ने रेड लाइन को क्रॉस कर दिया है और जम्मू एंड कश्मीर की ऑटोनॉमी को फिर से बहाल करिए, उसके बाद हम बातचीत करेंगे और ये सारी चीज़ें बोलेगी। और इन सब के बीच में यहाँ पर भी एक लाइन आप पढ़ेंगे, no response from India, right. ये एक वर्ड यूज़ किया गया कि भारत की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया गया। इसी से समझ में आता है कि कितनी इम्पोर्टेंट ये बात थी। और हम हमारे ऊपर एक तरीके से बोला गया कि हम पाकिस्तान तभी बात करेगा भारत से जब आप ये चीज़ें करेंगे, कंडीशन हमारे ऊपर अप्लाई करते हैं। अल-, ये अजीब सी चीज़ें इन्होंने करी। इनके बाद यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और ये इन्फॉर्मेशन है रशियन प्रेसिडेंट, अ, व्लादिमीर पुतिन के कॉन्टेक्स्ट में। उन्होंने कई सारे टॉपिक्स पर बात करी। उन्होंने बात करी चाइना और इंडिया के रिलेशन में रशिया कैसे रोल प्ले कर सकता है और रशिया और इंडिया के रिलेशनशिप को लेकर भी कई सारी चीज़ों पर डिस्कशन किया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा पेज नंबर 7 पे। और यहाँ पर बात की गई सबसे पहले मोदी और जी, अ, शी जिनपिंग जो है उनके एक कैपेबिलिटीज़ को लेकर पहले बताया कि दोनों कंट्री इंडिया और चाइना जो कैपेबल है बायलैटरल इश्यूज़ को रिजोल्व करने में, सोल्व करने को लेकर। और लेकिन वो ये बोलते हैं कि कोई भी एक्स्ट्रा रीजनल पावर, जब इस तरह की बात कर, की जाती है एक्स्ट्रा रीजनल पावर, इसका मतलब है यूनाइटेड स्टेट्स या दूसरी जो कंट्री है जो इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर काम करना कर रही है या भारत के साथ जिनका ग्रुपिंग है, उसी कॉन्टेक्स्ट में रशियन प्रेसिडेंट भी बोलते हैं कि भाई भारत और चाइना ये कैपेबल है, दोनों कंट्री इनके लीडर कैपेबल है सोल्व करने में, लेकिन थर्ड कंट्री का इंटरफेरेंस जो है वो नहीं होना चाहिए। भारत की भी एक फॉरेन पॉलिसी को आप देखेंगे कि अगर बायलेटरल इश्यूज है या बायलेटरल कोई डिस्प्यूट है उसमें थर्ड कंट्री का इन्वॉल्वमेंट वो नहीं चाहते। रशिया जो है पब्लिकली क्रिटिसिज्म करता है क्वाड का। क्वाड में जो फोर नेशन का ग्रुप है, इंडिया, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, और क्वाड का जो है वो कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म करता है चाइना भी, दोनों कंट्री इसका क्रिटिसिज्म करते हैं, उनका अपना अपना एक पर्सपेक्टिव है। और क्या भारत और रशिया के इससे रिलेशन जो है इफेक्ट होंगे, इन सब चीज़ों को लेकर इनसे बातचीत की गई, इनसे इन्होंने कई सारी चीज़ों पर जवाब दिया। इनके बाद इन्होंने बताया कि क्या भारत और चीन और भारत और रशिया के बीच में एक कॉन्ट्रडिक्शन देखने को मिलता है इन टाइज़ को लेकर। तो उन्होंने कहा कि डेफिनेटली इंडिया एंड चाइना के रिलेशन जो है वो बहुत सारे इश्यूज़ हैं, लेकिन उन्होंने ये बोला कि नेबरिंग कंट्रीज़ में कुछ इश्यूज़ तो होते ही हैं, लेकिन दोनों एटीट्यूड जो हेड ऑफ द स्टेट बोल सकते हैं या जो मेजर लीडर्स हैं, हेड ऑफ द स्टेट वैसे तो भारत के प्रेसिडेंट होते हैं, लेकिन एक्चुअल में जो पावर है वो एग्जीक्यूट करते हैं प्राइम मिनिस्टर, राइट। तो इन्होंने बताया कि जो attitude of the both the prime minister of India and the president of China, इनका एटीट्यूड जो है वो अपने आप में यूनिक है। मैं उन दोनों को जानता हूँ पर्सनल लेवल पर और वो दोनों एक तरीके से एक दूसरे की रिस्पेक्ट भी करते हैं और वो किसी भी इस तरह के इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए या सॉल्यूशन करने के लिए वो बिल्कुल उसमें उनके पास कैपेबिलिटीज़ है। इनके अलावा बात की गई कि भारत और रशिया के रिलेशन को लेकर, तो उन्होंने कहा, बताया कि भारत और रशिया के रिलेशनशिप जो है वो केवल सिक्योरिटी और DEFENCE के लिमिट तक नहीं है, यानी अभी जो रशिया और चाइना के रिलेशन जो है वो ग्रो किए है उसके पीछे कई रीजन्स है। पहला रीज़न जो ये है कि दोनों कंट्रीज़ कहीं ना कहीं वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरफ से प्रेशर फेस कर रही है और सेकंड जो है रशिया पर बहुत सारी कंट्रीज़ ने सैंक्शन लगाया, प्रतिबंध लगाया, तो उनके पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है कि वो चाइना की तरफ शिफ्ट करेंगे। और थर्ड जो है वो दोनों कम्युनिस्ट कंट्री है तो एक अलग आइडियोलॉजिकल भी कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी है। इसके बाद भारत और चाइना के रिलेशन से, सॉरी, भारत और रूस के रिलेशन के बारे में इन्होंने बताया कि हम लोग जो है वो अलग-अलग सेक्टर के अंदर कोऑपरेशन के मामले में, चाहे स्ट्रेटजिक नेचर हो या economy, energy, high tech, defence, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन करता है। और इन्होंने बताया कि जब हम DEFENCE की बात करते हैं तो केवल आप रशियन आर्म्स के बारे में कि रशियन वेपन हम खरीदेंगे इस बारे में ही नहीं, बल्कि इंडिया और रशिया की जो रिलेशनशिप है वो ट्रस्ट पर बेस्ड है, यानी दोनों कंट्रीज़ के रिलेशनशिप एक विश्वास के साथ आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में उन्होंने डिस्कशन किया। इसके बाद पेज नंबर एट पे छोटी-छोटी कुछ इन्फॉर्मेशन, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि कोविड नाइन्टीन और डायबिटीज़ के लिंक को लेकर जो है स्टडी की जानी चाहिए, इसको लेकर एक निखिल टंडन है, टंडन इनका एक इंटरव्यू दिया गया है, ये प्रोफेसर है एम्स के अंदर, और ये बोल रहे हैं कि कोविड और डायबिटीज़ का क्या लिंक है, इसको लेकर एक स्टडी करने की रिक्वायरमेंट है कि कई सारे कंसर्न, कई सारे पेशेंट के अंदर पॉसिबिलिटी हो सकती है कि कोविड नाइन्टीन के बाद उनको डायबिटीज़ देखने को मिले, और अभी जो म्यूकोरमाइकोसिस या ब्लैक फंगस जैसे केसेस हमको देखने को मिले उसमें भी कहीं ना कहीं डायबिटीज़ का या कोविड नाइन्टीन के दौरान जो स्टेरॉइड्स यूज़ किए जाते हैं उसमें एक लिमिट के बाद या एक्स्ट्रा जो यूज़ किए जा रहे हैं या जो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन या प्रॉपर गाइडेंस फॉलो नहीं की गई उस केसेस में देखने को मिला। और इसके बाद पेज नंबर नाइन पे फॉरेन अफेयर में अगर हम देखेंगे तो दो तीन इन्फॉर्मेशन जो है इंपॉर्टेंट आपको नज़र आएगी, और इनमें सबसे पहले आप देखेंगे नाइजीरिया एक अफ्रीकन कंट्री है, उन्होंने ट्विटर को इनडेफिनेट पीरियड के लिए सस्पेंड कर दिया। ये सस्पेंड क्यों कर दिया गया है? यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्विटर ने बोला कि कहीं ना कहीं वायलेंस को प्रमोट कर रहे हैं। इन्होंने सिविल वार के बारे में कि फोर डिकेड एगो इस तरह की चीज़ें हुई और रिसेंट में जो अनरेस्ट यहाँ पर हुआ वो कहीं ना कहीं उसी तरीके का अनरेस्ट है। इसी कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है ट्विटर, इनको सस्पेंड कर दिया इंडेफिनेट पीरियड को लेकर। हालांकि दूसरे जो ऑर्गेनाइजेशन ये बोलते हैं ह्यूमन राइट ग्रुप कि भाई इस तरह के स्टेप जो नहीं उठाने चाहिए, क्योंकि नाइजीरिया के अंदर ट्विटर बहुत फेमस है और ट्विटर पर बहुत सारे कैंपेन भी चलाए गए, जैसे ब्रिंग बैक आवर गर्ल्स, यानी जो बोको हराम ने लगभग 276 स्कूल गर्ल्स को किडनैप कर लिया था। एंड सार्स करके एंटी पुलिस ब्रुटलिटी प्रोटेस्ट को लेकर ट्विटर पर बहुत ज़्यादा ट्वीट किए गए थे, हैशटैग यूज़ किए गए थे। इस तरह कॉन्टेक्स्ट में न्यूज़ में नाइजीरिया जो है वो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की मोस्ट पॉपुलस सिटीज कंट्री है, यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या आपको नाइजीरिया में देखने को मिलेगी। वेस्टर्न आप बोल सकते हैं इसको कि वेस्टर्न या साउथ वेस्ट के बीच में कंट्री है और इसके आसपास कई सारी कंट्रीज आपको नज़र आएगी। चाड है, नाइजर है, बेनिन है, कैमरून है और गल्फ ऑफ गुइना, ये भी आपको इस तरह की ज्योग्राफिकल लोकेशन का पता होना चाहिए, राइट। इसके बाद और छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन, उसके बाद एक इंटरव्यू है, इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। और यहाँ पर, यहाँ पर एक चाइना ने हिट किया, हिट आउट किया कि यूएस और यूरोपियन यूनियन के जो काउंसलेट है हांगकांग के, और इन्होंने जो कैंडल्स को एक तरीके से लाइट किया, ये क्यों लाइट किया गया इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तियानमेन करके एक जगह है और 4 जून उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एटी नाइन को, यहाँ पर 4 जून 1989 को जो डेमोक्रेट, सॉरी, डेमोक्रेसी को जो सपोर्ट करते हैं उन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था डेमोक्रेसी के फेवर में, प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट हुए थे। इसी कॉन्टेक्स्ट में वहाँ पर बहुत सारे लोगों की हत्या कर दी गई थी, तो उसी उसी कॉन्टेक्स्ट में उन लोगों के समर्थन में या उनको याद करने को लेकर कैंडल मार्च को लेकर पहले से वार्निंग दी गई थी। तो इन काउंसलेट ने क्या किया, यूनाइटेड स्टेट में के और जो यूरोपियन यूनियन के, उन्होंने कैंडल्स को या लाइट्स को ऑन किया। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग देखिए, लोगों को फ़ोन करके बोला गया कि लाइट्स बंद रखनी है, लाइट्स जलानी नहीं है, और कैंडल्स अगर कोई इस तरह के जलाता है तो उसके अगेंस्ट एक्शन लिया जाता है। हांगकांग कंटिन्यू न्यूज़ में है, चाहे वो क्रैकडाउन को लेकर हो, नेशनल लॉज को लेकर हो, अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद बुर्किना फासो के अंदर एक टेररिस्ट अटैक हुआ, ये कंट्री फिर से न्यूज़ में आई। बुर्किना फासो भी अफ्रीकन कंट्री है और बुर्किना फासो के आसपास माली में अभी मिलिट्री का को लेकर या मिलिट्री ने जो पावर कैप-, कैप्चर करी थी, इसमें अफ्रीका, अफ्रीकन यूनियन ने इसकी मेंबरशिप को सस्पेंड किया था माली की। यानी अफ्रीका की बहुत सारी कंट्रियाँ न्यूज़ में हैं। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पर क्वेश्चनिंग हो सकती है, आपको ज्योग्राफिकली पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी कंट्री कहाँ पर लोकेटेड है। मैं ये नहीं कहता कि आपको सारी की सारी कंट्री पता होनी चाहिए, बट ज्योग्राफिकली कुछ वर्ड्स, कुछ अगर माउंटेन है या कोई इस तरह का, अ, डेजर्ट है, इस तरह की चीज़ें आप ज़रूर पढ़ें। बुर्किना फासो कई कंट्री से बाउंड्री शेयर करता है, Mali, Niger, Benin, Togo, Ghana है, कोट दी आइवरी या आइवरी कोस्ट आता है, राइट। तो इस तरह की, अ, जब हम मैप पढ़ते हैं तो उसको आप मैक्सिमम प्रैक्टिस करिए ताकि क्वेश्चन जो है मैक्सिमम सोल्व कर पाएँ। इसके बाद यहाँ पर आप एक इंटरव्यू के बारे में बात की जा रही है, ये है विजय गोखले, इनका इंटरव्यू है और इनका इंटरव्यू के बारे में इन्होंने कई सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस की। चाइना की इंटरनल सिक्योरिटी जो है ये बिगेस्ट कंसर्न है शी जिनपिंग का। इन्होंने अपनी बुक के अंदर कई सारी बातों के बारे में डिस्कशन किया। भारत के फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं विजय गोखले और इन्होंने एक बुक लिखी है the making of, of a protest a diplomat looks back करके, और इसमें बताया गया कि, अ, जो इस टाइम प्रेसिडेंट हैं चाइना के, उनके और चाइनीज़ जो सीसीपी है यानी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, इनके क्या कंसर्न है, कम, अ, चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी, इनके कंसर्न क्या है और 1989 से और अब तक क्या चीज़ें चेंज हुई उनके बारे में बात किया गया। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि, अ, लोगों को ये लगता है बाहर से कि चाइना में one leader one chain of command है और एक पार्टी है, एक व्यक्ति है जो कमांड करेगा और 1.4 बिलियन लगभग 140 करोड़ फॉलो करेंगे, लेकिन इंटरनली ऐसा नहीं होता है। माओ तसो से, अ, तुंग से लेकर डेंग, अ, जियो पिंग से लेकर या अभी शी जिनपिंग है, इन सब के अंदर एक डोमिनेंसी को लेकर पार्टी में डेफिनेटली एक डोमिनेंस रहती है, लेकिन एक इसके अंदर एक फैक्शन भी होता है। यानी ऐसा नहीं कि लोग अगर एक तरीके से कोई लीडर है उसका कोई विरोधी ही नहीं होता, लेकिन वो नज़र नहीं आता, इस तरह की चीज़ें हैं। और इनका अभी जो तियानमेन प्रोटेस्ट है उसमें क्या रिलेशन है, अभी चीज़ें चेंज कैसे हुई है, उनके बारे में एक चीज़ें बताई गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर इन्होंने बताया कि 1990 से अब तक जो चीज़ें चेंज हुई है, चाइना वो कंट्री अब नहीं रही है जो 1990 में, क्योंकि चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इसके अलावा टेक्नोलॉजी को लेकर डोमिनेशन, अ, डोमिनेशन हो, इक्विपमेंट को लेकर हो, मैन्युफैक्चरिंग को लेकर हो, इन सब में चाइना ने इम्पोर्टेंटली ग्रोथ किया है और दुनिया का सबसे बड़ा इन्वेस्टर में से एक है। चाइना की इकोनॉमी तेज़ी से बढ़ी है, DEFENCE में भी कहीं ना कहीं इनका एक मेजर रोल रहा है। तो वेस्टर्न कंट्री जो पहले लगता था कि 1990 के आसपास जो चाइना है, 2021 में वो चाइना नहीं है। 2021 में ये वही चाइना जब कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरी दुनिया की इकोनॉमी नेगेटिव या कॉन्ट्रैक्शन फेस कर रही थी, उस दौरान ये पॉजिटिवली ग्रोथ कर रहे थे। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी डिफरेंट कंट्री होने वाली है। लास्ट में इन्होंने, अ, भारत के कॉन्टेक्स्ट में बोला गया, भारत के कॉन्टेक्स्ट में एलएसी को लेकर या लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जो चीज़ें हुई, इन्होंने दो बातें बोली। पहली कि भारत के कॉन्टेक्स्ट में किसी भी नेबरिंग कंट्री से एक लिमिट से ज़्यादा जो है वो, अ, एक नहीं चाहेगा कि वहाँ पर कुछ भी डिस्टर्बेंस हो। दूसरा, इन्होंने ये भी बताया कि चाइना की जिस हिसाब से पावर या चाइना अपने आप को ग्रोथ कर रहा है, एक्सपेंड कर रहा है, उस कॉन्टेक्स्ट में कहीं ना कहीं कंसर्न है। कंसर्न ये है कि चाइना के ऊपर, अ, 100% ट्रस्ट करना तो मतलब जस्ट, अ, नामुमकिन जैसा है या पॉसिबल नहीं है, लेकिन चाइना डेफिनेटली एक कंसर्न, अ, क्रिएट कर सकता है और हमें अपने DEFENCE, अ, फोर्सेस को और ज़्यादा मॉडर्नाइजेशन करना या जो हमारे वेपन्स को मॉडर्नाइजेशन करना और बीआरओ का जो रो-, अ, एक रोल है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करे, इस चीज़ को लेकर हमें, अ, काम करना पड़ेगा। इसके बाद पेज नंबर टेन पे अगर हम देखेंगे तो दो तीन छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, बाकी एक स्टोरी टाइप में बहुत लंबा चौड़ा डिटेल में इन्होंने बताया। लेकिन UPSC में क्या इंपॉर्टेंट क्या इंपॉर्टेंट नहीं उसके बारे में बात करेंगे। जैसे यहाँ पर एक left hand side science and technology में एक इन्फॉर्मेशन है कार्बन स्टोरेज को लेकर। कार्बन कैप्चर एंड स्टोरेज जो है वो कहीं ना कहीं एक कंसर्न क्रिएट कर सकती है एस्टेब्लिश एस्टेब्लिशिंग इकोनॉमिक वैल्यूज़ को लेकर। यूनिवर्सिटीज़ में एक रिसर्च हुआ सिडनी और टोरंटो के अंदर, उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रो लेयर्स को जब कन्वर्ट किया गया कैप्चर कैप्चर कार्बन से बिल्डिंग ब्लॉक में, तब कहीं ना कहीं उसके थ्रू एक एथाइलिन जो है प्रोड्यूस होता है। और ये अभी ज़रूरी है कि जब भी इस तरह की टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाए तब उनको एक तरीके से प्रैक्टिकली जो है अप्रूवल या उनको एक तरीके से परफेक्ट फेज़ में यूज़ किया जाए ताकि इस तरह के साइड इफ़ेक्ट ना हो या उसके कहीं ना कहीं कंसर्न या चैलेंजेस जो है वो ना हो। इसके अलावा यहाँ पर एक मेडिकल वेस्ट को लेकर एक इन्फॉर्मेशन दी कि बायोमेडिकल वेस्ट करके कि भारत के अंदर स्टडी कंडक्ट की गई, भारत के अंदर मई महीने में लगभग दो लाख से ऊपर, दो लाख किलोग्राम से ऊपर कोविड नाइन्टीन बायोमेडिकल वेस्ट जो है वो प्रोड्यूस किया गया। ये इंपॉर्टेंट क्योंकि centre for science and environment के द्वारा ये स्टडी जो है पब्लिश की गई। और इसके अलावा भारत के अगर आप बात करेंगे तो पिछले साल में या आप देखेंगे ओवरऑल आप टोटल कोविड के अलावा नॉन कोविड में बायोमेडिकल वेस्ट में थर्टी थ्री परसेंट का ये रोल प्ले करता है। पिछले महीने में आप देखेंगे कि यानी अप्रैल जो था तो one point three nine three nine lakh kilogram, इसके पहले मार्च में सेवेंटी फाइव थाउजेंड किलोग्राम, यानी इस तरह की चीज़ें जो है बायोमेडिकल वेस्ट बढ़ी है। कई बार ई वेस्ट करके एक आता है कि ई वेस्ट में कौन कौन सी मेटल्स होती है वो आपसे पूछी जा सकती है। तो इस तरह के जो इन्फॉर्मेशन होती है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनको इनको लेकर UPSC सवाल पूछता है। ई वेस्ट कौन कौन सी ई वेस्ट के अंदर मेटल इंक्लूड करता है वो आप नीचे कमेंट करना, क्योंकि ई वेस्ट के बारे में UPSC ने एक बार सवाल पूछा भी था। तो आप लोगों को जो भी ऐसी मेटल्स लगे कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट की वजह से जो प्रोड्यूस हो सकती है या एनवायरनमेंट के अंदर रिलीज़ की जा सकती है वो आप नीचे कमेंट करना। बायोमेडिकल वेस्ट का इस तरीके से रिलीज़ करना ये भी एक मेजर कंसर्न है। दो आर्टिकल के बारे में कि जो मल्टीपल वेव्स और वेरिएंट्स आने वाले टाइम में होंगे उनके लिए तैयार रहना पड़ेगा। और बोस और आइंस्टाइन कंडेंसेशन को लेकर यहाँ पर बात की जा रही है। देखिए साइंस जो है एक लिमिट से ज़्यादा हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है? क्योंकि UPSC में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं कि पर्टिकुलर आप ऐसे थ्योरीज बेस्ड क्वेश्चन नहीं होते कि आप इस थ्योरी के बारे में डिटेल से बताइए, या तो डायरेक्ट क्वेश्चन होगा प्री में, या अगर आप इसमें प्री और मेंस के क्वेश्चन देखेंगे तो एप्लीकेशन होगा, बायोटेक्नोलॉजी, जीनोम एडिटिंग, इस तरह के जो क्वेश्चन होंगे आपको एक अंडरस्टैंड करना पड़ेगा डिफरेंट क्राइटेरिया क्या है और उसी के वजह से, क्योंकि अगर आप स्पेशलाइजेशन पर जाएंगे तब कवर करना या रिवाइज करना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल।
इसके बाद फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के अंदर पेज नंबर 11 पर तीन चार इन्फॉर्मेशन है जो हमें पढ़नी चाहिए। जैसे यहाँ पर एक बात की जा रही है चाइनीज़ इंक्लेव इन श्रीलंका, और श्रीलंका ने में के अंदर एक China backed Colombo port city को डेवलप किया जा रहा है। लोग वहाँ पर विरोध क्यों कर रहे हैं उसके बारे में बताया गया। ये एक इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि भारत की एक नेबरिंग कंट्री है। श्रीलंका ने एक बिल पास किया था, कंट्रोवर्शियल बिल माना जाता है क्योंकि कोलंबो पोर्ट सिटी जो है सिटी इकोनॉमिक कमीशन बिल के नाम से, इसमें 1.4 बिलियन की वर्थ के साथ ये बिल जो है वो पास किया गया। ये इसमें कहीं ना कहीं उनको प्रपोजल दिया गया और ये माना जाता है कि ओपोजिशन ये बोलते हैं कि इसके थ्रू चाइनीज़ एंक्लेव या चाइनीज़ एक तरीके से कॉलोनी जो है बस जाएगी। यानी जो श्रीलंकन गवर्नमेंट है वो ये बोल रहे हैं कि इस सिटी को, इस पोर्ट को हम लोग सिंगापुर और दुबई की तरह बना देना चाहते हैं, लेकिन लोग जो विरोध कर रहे हैं वो ये बोल रहे हैं कि ये चाइनीज़ कॉलोनी से ज़्यादा कुछ होने वाला नहीं है। यानी ये आप अपनी कंट्री की सोवरेनिटी को भी कहीं ना कहीं लॉस्ट करेंगे। और इसके पीछे रीज़न क्या है, 2041 तक ये बनकर तैयार होगा और इसको लेकर प्लानिंग करी गई है कि डेस्टिनेशन होगा, इंटरनेशनल आइलैंड होगा, इसमें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होंगे, कन्वेंशन सेंटर होंगे। ये डिटेल बताएगी कि पार्क वगैरह बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बताया कि ये चीज़ें होने वाली है और वर्ल्ड क्लास सिटी होगी साउथ एशिया की, राइट। तो ये ऐसा नहीं कि पहली बार प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। 2014 में जब चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग यहाँ पर गए थे तब ये लॉन्च किया गया था और उसके बाद वहाँ के प्रेसिडेंट चेंज हुए, लेकिन इसमें कुछ चेंज नहीं किया गया और अब फाइनली इसको जो है वो बिल के थ्रू पास किया गया। इसमें बताया गया लगभग 83,000 जॉब्स मिलेगी, 15 मिलियन बिलियन जो है वो इसमें इनिशियली इसके थ्रू आएंगे। लेकिन इसमें कुछ जो इश्यूज़ क्या है कि इन्होंने इसके बदले में ऐसा तो है नहीं कि चाइना कुछ काम करेगा और उसके बदले में कुछ लेगा नहीं, तो 99 ईयर के लीज़ के साथ इन्होंने पर्टिकुलर 269 हेक्टेयर की जो ज़मीन है वो अब लीज़ पर ली है। इसका मतलब यही एक मेजर कंसर्न है। इनके अलावा ये बोला गया कि बिल्ड ऑपरेट एंड ट्रांसफ़र इस टेक्नोलॉजी पर काम करेगा। बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफ़र का मतलब क्या है कि बिल्ड करेगा, बनाएगा चाइना, ऑपरेट करेगा 99 ईयर तक कि इस पर्टिकुलर एरिया को, उसके बाद ट्रांसफ़र करेगा, ठीक है। और 99 ईयर ऐसा नहीं कि दो दिन में ख़त्म हो जाएगी, 19 ईयर एक लंबा पीरियड है। इससे पहले हम्बन टोटा जो पोर्ट है उसको भी इन्होंने 99 ईयर की लीज पर, बहुत सारी पोर्ट्स को ये लीज पर ले रहे हैं। श्रीलंका की इकोनॉमी जो है वो एक ग्राउंड पर या जीरो होती जा रही है, बिकॉज ट्रिपल टी जो सेक्टर है, चाहे वो एक इसमें आप टूरिज्म बोल सकते हैं, टी बोल सकते हैं, टेक्सटाइल, तीनों में नुकसान है। दुनिया भर के देशों से लोन ले रखा, भारत से भी बोलते हैं करेंसी स्वैप करिए कि हमें आपके पैसे की ज़रूरत है, या आपने जो लोन दे रखा है उसको हमारी करेंसी के अंदर ले लीजिए क्योंकि हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व नहीं है। उन सब चीज़ों के बीच में यहाँ पर लोग विरोध कर रहे हैं कि ये, ये कहीं ना कहीं श्रीलंका नहीं, इसको चीलंका करके बोलते हैं कि ये कंट्रोल जो श्रीलंका का चाइना का हो जाएगा और जो एक कंट्री की सोवरेनिटी होती है वो कहीं ना कहीं लॉस्ट होगी। इसके बाद कोविड नाइन्टीन वैक्सीन और इंडेमनिटी क्लोजेज को लेकर एक आर्टिकल है। इसमें इंडेमनिटी का मतलब क्या है कि अगर कोई कंपनी की वजह से या जिसकी वजह से वैक्सीनेशन लगता है उसकी वजह से किसी व्यक्ति को नुकसान होता है या उसको हेल्थ पर कोई ख़राब असर पड़ता है या साइड इफ़ेक्ट होता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में उसकी क्षतिपूर्ति कौन करेगा, कंपनी या गवर्नमेंट। इसको लेकर ये आर्टिकल दिया गया। और अभी जो फॉरेन कंपनी जिसमें फाइज़र है, मॉडर्ना है, जॉनसन जॉनसन, उनमें कंसर्न यही है और इसी चीज़ को लेकर अभी डिबेट भी है कि इसमें जिन लोगों को जो वैक्सीनेशन लेंगे उनको कहीं अगर साइड इफ़ेक्ट होता है तो उस कॉन्टेक्स्ट में इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, उसको लेकर डिबेट है। इसके बाद यूनाइटेड स्टेट ने जो डिजिटल सर्विसेज टैक्स है उसको डिले किया है, इसके बारे में आर्टिकल है। इसके बारे में हमने पढ़ा भी था कि छः कंट्री पर इन्होंने इम्पोजिशन करने के मामले में डिसीजन लिया, दो बिलियन से ऊपर की जो इम्पोर्ट्स होगी छः कंट्री में, और उसके बाद इसको इमीडिएट बेसिस पर सस्पेंड भी कर दिया, यानी पहले अनाउंस किया फिर सस्पेंड कर दिया गया और ये बोला गया कि वन एटी डेज़ और दिए जाते हैं, कंसल्टेशन जो है वो किया जाएगा। इसमें सिलिकॉन वैली की बहुत सारी कंपनी जैसे अल्फ़ाबेट है, अमेजोन है, एप्पल है, फेसबुक है, माइक्रोसॉफ्ट, इनके कॉन्टेक्स्ट में, और एक थ्री ज़ीरो वन सेक्शन है इनके थ्रू इन्होंने कहा। और छः कंट्री में इंडिया के अलावा ऑस्ट्रिया, इटली, स्पेन, टर्की जो है ये कहीं ना कहीं इंक्लूड होते हैं। और ऐसा नहीं कि ये इमीडिएट बेसिस पर डिसीजन लिया गया, दो हज़ार बीस से इस तरह की इन्होंने इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे कि, और ये बोला गया कि इन कंट्रीज़ में कहीं ना कहीं एक डिस्क्रिमिशनरी लॉज फॉलो किए जाते हैं, टैक्स जो है फॉलो किए जाते हैं, और डिजिटल टैक्स के मामले में इन्होंने कहीं ना कहीं वॉयलेशन किया रूल्स का। और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी कई बार ये चैलेंज करते हैं इस तरह के रूल्स को। इंडिया कैसे इफेक्ट होगा इस चीज़ से? डेफिनेटली अगर दो हज़ार इक्कीस के फाइनेंस बिल की बात करें तो भारत जो है डिजिटल सर्विस टैक्स पर दो परसेंट टैक्स लगाता है। अगर कोई company non resident e commerce operator जो है उसका टर्नओवर दो करोड़ से ज़्यादा है, अगर ये टैक्स इम्पोजिशन होता है भारत पर तो इसका असर क्या होगा कि भारत अभी जो एक सौ अठारह मिलियन डॉलर का टैक्स जो है इसे जनरेशन करता है वो उस पर कहीं ना कहीं कंसर्न होगा। और इसके अलावा जो सॉरी एक सौ अठारह मिलियन के आसपास जो एक्सपोर्ट करता है यूनाइटेड स्टेट्स को, उस पर असर हो सकता है, बिकॉज इसके अंदर छब्बीस कैटेगरीज ऑफ गुड जो है उस पर भी असर होगा, जैसे बासमती राइस है, सिगरेट पेपर है, कल्चर्ड पर्ल्स है, सेमी प्रीसियस स्टोन्स है, यानी अलग-अलग जो हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं प्रोडक्ट उन पर इसका असर देखने को मिल सकता है। इसलिए इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ये इंपॉर्टेंट है। इसको लेकर वन एटी डेज़ के साथ कंसल्टेशन किया जाएगा, जो इश्यूज है उनको रिजोल्व करने के बारे में बातचीत होगी। और यहाँ पर एक और लास्ट इन्फॉर्मेशन है, first human infection of the H ten N three bird flu देखने को मिला चाइना के अंदर। और इस तरह के जो इन्फेक्शन है, डिजीज़ है, ये चाइना में अभी बहुत ज़्यादा ओरिजिन हो रहे हैं, ये कंसर्न भी है। और डब्ल्यू एच इस बारे में क्या बोलता है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो इकतालीस ईयर के कोई पर्सन थे, बीजिंग ने एक रिपोर्ट दी है नेशनल हेल्थ कमीशन की तरफ से, और ईस्टर्न जियांगसू करके प्रोविंसीज है, वहाँ पर ये से देखने को मिला कि बर्ड एक, यहाँ पर आप देखें एवियन इन्फ्लुएंजा से ह्यूमन में, यानी यहाँ पर आप देखेंगे पोल्ट्री की इमेजेज है, इनके थ्रू अगर किसी व्यक्ति में यानी एनिमल से बर्ड से जो है वो कहीं ना कहीं ट्रांसमिशन हुआ ह्यूमन के अंदर, तो इस तरह की घटनाओं के बारे में डिस्कशन किया गया। और ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ, ह्यूमन के अंदर 1997 के अंदर इस तरह की ट्रांसमिटी, ट्रांसमिशन हुआ था। और ये कोई ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही चांसेस नहीं होते, लेकिन अगर ह्यूमन ट्रांसमिशन होता है, क्योंकि अलग-अलग आपको टाइप्स देखने को मिलेंगे एवियन इन्फ्लुएंजा के, यहाँ पर आप देखेंगे अलग-अलग ये टाइप्स हैं। इसके अलावा अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में ये देखने को मिलता है और उसका असर अगर ह्यूमंस के अंदर आएगा या ह्यूमन के अंदर ट्रांसमिशन होगा तो डेफिनेटली चैलेंज होने वाला है। यहाँ पर कुछ सिम्टम्स बताए गए कि ये सिम्टम्स हैं। और बर्ड फ्लू जो है वो एक कंसर्न इसलिए है क्योंकि रिसेंटली हम सारस कोविड को फेस कर रहे हैं या आने वाले टाइम में अगर इस तरह के और ज़्यादा आउटब्रेक होते हैं तो ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर खासकर उन कंट्रीज़ में जैसे भारत है या जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है या पुअर कंट्रीज़ है, उनके लिए मेजर कंसर्न हो जाएगा इस तरह के डिजीज़ को काउंटर करने को लेकर। तो इसको लेकर और ज़्यादा स्टडी की रिक्वायरमेंट है। लास्ट लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और इंपॉर्टेंट क्या है, आप लोगों को एक आर्टिकल पढ़ना है, वो मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ब्रिक्स के बारे में बताया गया पेज नंबर 12 पे, the coming together of the power five, यानी ब्रिक्स कंट्री के बारे में डिस्कशन किया गया, डिटेल से बताया गया, आपको 10-15 मिनट लग सकती है, लेकिन ये आर्टिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई सारी चीज़ें आप इसमें समझेंगे, ठीक है। तो ये आर्टिकल आपको सेल्फ स्टडी करनी है, कुछ टास्क आपको लिए मतलब घर के लिए होमवर्क की तरह आपको आपके लिए होना चाहिए, तो इसको ज़रूर पढ़िएगा। थैंक यू ऑल, जय हिंद।